नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं ग्रेंड धर्मा सनमार्ग सनिवार के दिन छोटे छोटे प्रियोग किये जाते हैं जीवन की तमाम मुश्किलों से बाहर निकलने के लिए सत्रों से मुक्ति के लिए रुका हुआ फसा हुआ धानाने के लिए करजों से मुक्ति के लिए और जीवन के जो तंत्रबादा मंत्रबादा हैं उनसे बाहर आने के लिए जीवन में कभी कभी अपने ही सत्रों हो जाते हैं और पडोसी तो होते ही हैं अब ऐसा नहीं कि हर कोई सत्रू है, अपने भी होते हैं, अच्छे भी होते हैं पर अधिकतर लोग जलन ही रखते हैं, आपके करियर से, आपके परिशनलिटी से, आपके खुसाली से, जलन रखने वालों को टॉपिक नहीं चाहिए, बस वो जलते ही रहते हैं, कभी-कभी तो इतने जादा वो परिसान करते हैं कि आप हार जाते हैं। अब ऐसे में क्या करें? कि सब कुछ बेहतर हो जाए? क्या करें? कि सब कुछ ठीक हो जाए? आज हम काले मिर्च की बात करेंगे। देखे काले मिर्च अगर हम ज्योतिस की मानें, तो इससे बहुत सारे प्रियोग किये जाते हैं तोटके किये जाते हैं बहुत सिंपल सी चीज है आपके किचन में होगी और अगर भोजन में इसका प्रियोग करें तो आपका स्वास्त भी अच्छा रहता है नकातमक सक्तियां दूर रहती है घर में सुब और अच्छे लोजगार के दिन काले कपड़े में थोड़ा सा काले मिर्च और थोड़े से सिख के अगर काले धागे के साहरे बांध कर किसी को दान कर देन या पीपल के नीचे रख दें या किसी मन्दिर के सिड़ी पे हैं तो सनिधेब के प्रकोब से मुक्ती मिलती है तो ये तो सिंपल सा परियोग है इसको आप कर सकते हैं रोजी रोजगार की समस्या भी दूर होगी और जीवन के बहुत सारी परिशानियों से बाहर निकल आएंगे कई बार क्या होता है आप दिन बदिन उलसते चले जाते है किसी ने किसी चीज में कभी बीमारियां परिशान कर रही कभी धन की समस्या है कभी पारिवारिक टेंसन है बहुत तरह की जीवन में टेंसन होते है ऐसे ऐसे टेंसन होते हैं कि आप सोच भी नहीं सकते अब ऐसे में आप माल लेते हैं आपके बास बहुत साइटेंस है आप परिसान है क्या करेंगे बहुत सिंपल काम करना है सनीवार के साथ काली मिर्च के पांच दाने ले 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 अब उनको आप अपने सर से साथ वार वार ले अपने घर में ही ये काम कर ले अब इसको किसी चीज में रखकर कागस बेगरे में आप किसी भी ऐसे अस्थान पर खड़े हो जाएं अगर चौरहा है आपके आसपास तो वहाँ चले जाए या ऐसे अस्थान पर चले जाएं आकस्मिक धनलाप के योग बनेंगे जीवन के बहुत सारे परिसानियों से आप बाहर निकल आएगे आज हम सत्रू मुक्ती के लिए एक छोटा सा प्रियोग आपको बताएंगे बहुत सिंपल है देखिए काली मिर्च आपको लेने है साथ या दखिए साथ काली मिर्च अगर स 4 सत्रू जादा परिसान करें अपने हों पराये हों कोई भी हों सत्रू-सत्रू है एक हैं हजार है सब का नाम लीजेगा तो आपको साथ काली मिर्च लेना है आप चाहें तो 11 भी ले सकते हैं कोई दिकत नहीं अब इसको किसी भारी बस्तू से दबा कर उसको हलका सा कूच द अब इसको गाई के कच्चे दूद में मिलाकर किसी भी सनी बार या सोम बार के दिन जाकर सिबलिंग पर अरपित कर दें भगवान से प्राथना करें कि सत्रूं से मुफ्ती दिलाईए यकीन मानिए सत्रू सांत हो जाएंगे तीन सनी बार या तीन सोम बार लगातार कीजेगा बहुत सिंपल है याद रखिए गाई का कच्चा दूद लेना है और काली मिर्च तो ये परियोग जबाब कीजेगा तो लगातार नमसी बायका जब करते रहिएगा और बाचित मत कीजेगा परियोग करने के समें आप मंदिर में भी जाकर कर सकते हैं, घर में भी कर सकते हैं, लेकिन अगर मंदिर में करें तो जादा अच्छा है, क्योंकि वहाँ पर की गई परार्थना कभी भी और स्विकार नहीं होती हैו। अब कई बार चुकि ये प्रयोंग बहुत 6 रहाय है आपके पास गाय का दूध नहीं मिल रहाया है मालेते हैं नहीं है आपको खरिद के लाना होगा आपको घर में प्रयोंग करना है आप जल्दी में है शुले सुबव क्या करेंगे तब तब अगर आपको लगे कि नकात्मक उड़ जाएं बढ़ गई है जीवन में टेंसन बढ़ गई है परेसानिया बढ़ गई है तब एक सिंपल सा फरियोग करें बहुत सिंपल है आपके उलजनों को दूर करेगा सत्रों को सांथ रखेगा आपके जीवन में अगर कहीं कोई रास्ता नहीं मिल रहा है आप दिसा बटक गया है या पिर आप लगता है लक्षहीन हो गया है चाहकर भी आप कुछ नहीं कर पा रहे है तब एक सिंपल सा काम कीजेगा आपको चाहिए होगा थोड़ा एक कागज और वो अगर भोजपत्र हो तो और अच्छ अगर आपके पास भोजपत्र मिल जाता है तो उससे चाह कुछ हो इनी सकता अब इस भोजपत्र पर या नहीं है तो सफेद कागज ले ले जिसमें मैथ बनाया जाता है जिसमें लाइन डे नहीं होती खीची भी वही वाला लीजेगा अब इस पर काजल से या काली के सहारे स अब लिखलें के बाद थोरा सा सहद उसके उपर लगा दे जहां पर सत्रू का नाम लिखा है ना उसके उपर इसके बाद काली मिर्च के साथ दाने रख दे अब इस कागज को जैसे मर्जी वैसे जला दे चाहे तो कागज को जला दे या किसी आग में डाल दे जलती भी आग आपके बारे में कुछ गलस सोच भी नहीं पाएगा एकदम से सांथ बहुत सिंपल है लेकिन प्रयोग अद्भूत है तो सत्रूं से मुक्ति पाने के लिए ये प्रयोग अद्भूत है और इसका प्रभाव बहुत ज्यादा होता है अब हम आते हैं सिपजी के सरन में कई बार क क्या होता है ऐसे लोग सत्रूं होते हैं जिनको आप न छोड़ सकते हैं न पकड़ के रख सकते हैं अब यहां पर जब ज्यादा परिसानी हो जाए तब एक सिंपल सा काम करें आपको चाहिए होगा पांच काली मिर्च के दाने और गाई का घी अब गही में थोरा सा गी पिगला लें इसमें पांच काली मिर्च के दाने लेने साबूत लेना है किसी डब्बे में बरतन में लेकर जाएं सिपजी के मंदिर घर में भी कर सकते हैं बाद में इसको उठाकर कई मिट्टे में दबा दीजेगा अब सिबलिंग पर इस घी में जो मिक्स किया है अपने काली मिर्च उसको अरपित कर दें All वागव करें जो प्यक्ति सिपजी के सरन में आ जाता है भगवाद संकर के सरन में आ जाता है पिर जीवन में और कुछ आपको गहने की किसी से आवा सकता नहीं है शिबजी से कहिए लोगों से आपने बहुत मन की बहुत सारी बाते होती है अच्छी बुरी डर भै लेकिन हर बात पूरी होने लगी तब तो हो गई इसलिए जो भी आपकी कामना है वो बोलिए इसके बाद जब आप अर्पित कर ले फिर एक लोटा जल अर्पित कर दीजिएगा अगर आपको लगता है कि कोई तांतरी क्रिया आपके उपर करवा दिया है तोना तोटका आपको किसी की नजर लग गई है बरकत नहीं है नौकरी बेपार में भी तरक्की नहीं है और जीवन में परिसानिया बढ़ गई है तब काली मिर्च का एक प्रियोग आपके जीवन की ह फर मुश्किलों से आपको बाहर निकालेगा देखिए एक घर में नियम बना लें जब भी आप दिया बाती करते हैं साम के वक्त याद रखिए साम के वक्त तब दीपक में एक काली मिर्च का दाना डाल कर और फिर जलाएं फिर देखिए कैसे आपकी जीवन की समस्या कई बार क्या होता है ना नौकरी बैपार आपके अच्छी चलती ही नहीं आप कोई भी काम करने जाते हैं उसमें और सफलता मिलती है आप कोई डील फैनल करने जा रहे हैं मन में डर है आप बच्चों का बिवा समंधी बाते करने जा रहे हैं जमीन जायदा समंधी बाते करने जा रह पहले अपने घर के चौकट पर एक काली मिर्च के दाने रख दें और उसको उसके ऊपर जूते से चपल से तोड़े और उसको थोड़ा सा आगे क्यों ठेल दें और फिर आप आगे निकल जाए पीछे मुर्का मत देखिएगा आप जो भी कारी के लिए निकले हैं उसमें सफल प्रभाव है वह भी तूटकर बिखर जाएगा और अच्छा प्रभाव प्राप्त होने लगेगा एक खास बात हम आगे बढ़ें उसके पहले देखिए कई बार क्या होता है आपके बच्चे हैं टीनेज के हैं बाहर जाते हैं इधादों घूमते हैं कभी उनको अंदर से अ किसी तरह कोई तंत्र क्रिया होंगी उपरी हवा होगा तो वह निकल जाता है लेकिन उसके पहले एक और बाद देखिए सनीवार के दिन सिर्फ सनीदेव की पूजा करने से आपको पुरा फ़ल नहीं मिलेगा क्योंकि उनकी पूजा करने के बाद हन्मान जी की पूजा परिशानी बढ़ गई हो तब एक छोटा सा प्रियोग करना है आपको आप अपने घर में जो घर का सबसे अंधेरा कोना है उस कोने में साम के वक्त एक सरसों के तेल का दिया जलाएं और उसमें दो दाने काली मिर्श के डाल दें बाती के पास ही रखिएगा ताकि वह और जब दीपक सांथ हो जाए तब इसको उठा कर कहीं मिट्टी में दबा दीजिएगा या फिर पीपल की नीचे मिट्टी में रख दीजिएगा दबाकर अब एक और एक खास बात आप घर में दिया बाती तो करते ही होंगे आप साम के वक्त जब दिया बाती करते हैं तब एक छोटा सा काम क्या करें वैसे सनीवार की साम एक दीपक पीपल के नीचे जरूर जलाएं अगर आप पीपल के नीचे नहीं जला पाते हैं तो घर के मुख्य दरवाजे के बाहर ही जला दीजिएगा काकि पित्री देवों को इससे मुक्ती मिले और वो संतूस्ट हो जाए उ अब फिर देखिए चमतकार फिलाल विदा लेते हैं हरहर महादेव धन्यवाद